तुम रहने दो मैं कर दूँगा, तुम रहने दो मैं पैसे दे दूँगा, तुम रहने दो मैं बात करता हूँ, तुम रहने दो मैं चला जाता हूँ, तो आईए देखते हैं इस तरह के sentences को English में बनाने के लिए किस structure का यूज किया जाता है, इस तरह के sentences को English में बोलने के जिस structure का यूज किया जाता है वो है you let it be इसका हिंदी मीनिंग होता है तुम रहने दो या फिर तुम छोड़ो आईए इसका rule देखते हैं इसके rule के लिए सबसे पहले आएगा you उसके बाद आएगा let it be और उसके बाद आएगा sentence sentence हमारा किसी भी tense में हो सकता है आईए इसके कुछ examples देखते हैं तुम रहने दो मैं पैसे देदूँगा you let it be I will give the money you let it be I will give the money तुम रहने दो मैं कर दूँगा you let it be I will do it you let it be I will do it तुम रहने दो मैं चला जाता हूँ you let it be I go you let it be I go तुम रहने दो मैं बात करता हूँ you let it be I talk you let it be I talk तुम रहने दो मैं उसे समझा देता हूँ you let it be I explain him you let it be I explain him तुम छोड़ो मैं बात कर लूँगा you let it be I will talk you let it be I will talk you let it be I'll talk You let it be I can ुम I will talk for a further